जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल दोस्तों। और आप सभी के लिए एक खुशखबरी जो है आ चुकी है। जैसा कि सभी बच्चों को SSC GD कांस्टेबल का जो है बहुत दिनों से इंतजार था और उसका जो है बच्चों नोटिफिकेशन आ चुका है और जल्द से जल्द जो है हम आपके लिए इसकी जानकारी लेकर आए हैं। चलिए ज्यादा समय को ना व्यर्थ करते हुए जो है हम पूरी डिटेल को जान लेते हैं कि किस प्रकार से आपका फॉर्म जो है भरना चाहिए और क्या-क्या जो है इसमें आपकी जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है और किन-किन पदों पर जो है पोस्ट आई हुई है। देखिए सबसे पहले हम जानते हैं, ये देखिए आपके सामने जो है पूरा नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा होगा आप सभी को। देखिए आज यानी कि 24 नवंबर 2023 से जो है बच्चों आपके फॉर्म जो है डलने स्टार्ट हो चुके हैं और ये जो है फॉर्म 31 दिसंबर 2023 तक जो है भरने वाले हैं, है ना। तो 24 से लेकर 31 यानी कि पूरा पूरा लगभग लगभग एक महीने और 2 से 4 दिन जो है आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। तो सभी बच्चों से निवेदन है कि जल्द से जल्द जो है अपना फॉर्म जो है फिलअप कीजिएगा। चलिए यहाँ पर और कुछ जानकारी देखते हैं। देखिए schedule of computer based examination यानी कि आपका जो एग्जाम है वो कब होने वाला है। तो देखिए फरवरी और मार्च 2024 जो है इसका टेंटेटिव डेट दिया गया है, यानी फरवरी मार्च में आपका एग्जाम जो है कंफर्म होने ही वाला है। तो सभी बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर जो है हम पोस्ट के बारे में भी जानकारी देख लेते हैं कि कितनी पोस्ट आई है, किन किन डिपार्टमेंट में जो है आपका पोस्ट आया हुआ है। तो देखिएगा यहाँ पर ध्यान रखिएगा आपका जो पे स्केल है वो ग्रेड थर्ड पर बनने वाला है। 21,700 से लेकर 69,100 तक जो है आपका सैलरी यहाँ पर बन सकता है। इसके बाद देखिए यहाँ पर अलग अलग डिपार्टमेंट जो है बच्चों दिए गए हैं। देखिए BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, AR और एसएसएफ, अलग अलग डिपार्टमेंट यानी जिस डिपार्टमेंट को आप चूज करते हैं उसमें जो है आपको आपका फॉर्म डालना पड़ेगा, है ना। यहां पर देखिए मेल के लिए अलग जो है पोस्ट क्राइटेरिया और फीमेल के लिए अलग जो है post criteria, ST, SC, OBC सभी के लिए अलग अलग पोस्ट जो है बच्चों दी गई है। और टोटल जो पोस्ट है उसको भी देखिएगा आप, बहुत ही अच्छा सा जो है पोस्ट का यहाँ पर जो है दिया गया है 26,146। मतलब हम कह सकते हैं कि सर लगभग लगभग 26,000 जो है यहाँ पर पोस्टें जो है आपको दी गई है। तो बहुत ही बढ़िया जो है बच्चों इस बार आपको जो है चांस मिला है। तो सभी बच्चे अच्छे से तैयारी करके जो है इस बार एसएससी को जरूर क्वालिफाई कीजिएगा। और आगे देखते हैं पोस्ट के बारे में हम जान चुके हैं। देखिए यहाँ पर हम जान लेते हैं कि आपका जो है एज लिमिट क्या होना चाहिए, मतलब किस एज के आप होने चाहिए जिससे जो है आपका फॉर्म भरने में कोई समस्या नहीं आए। तो देखिएगा आपका जो एज है बच्चों वो 28 से 23 के बीच जो है होना चाहिए, मतलब 28 से कम भी नहीं और 23 से ज्यादा भी नहीं, अट्ठाईस सॉरी 18 से 23 के बीच में जो है आपका एज होना चाहिए। और देखिएगा आपका जो डेट ऑफ बर्थ है बच्चों वो 2/1/2001 से लेकर 1/1/2006, यानी इस डेट ऑफ बर्थ इस समय के बीच में यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ आती है तो आप फॉर्म को जो है आसानी से भर पाएंगे, है ना। यहां पर अलग अलग जो है, जैसे कि एसटी एससी के बारे में दिया गया है कि सर एसटी एससी में जो है पांच साल का आपको जो है क्या मिल रहा है, रिलैक्सेशन मिल रहा है। इसी प्रकार से ओबीसी पिछड़ा वर्ग के लिए देखिएगा तीन साल का जो है रिलैक्सेशन यहां पर दिया गया है, है ना। तो याद रखिएगा आप, ये भी बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन है आपके लिए। और आगे बढ़ते हैं, यहां पर हम देखिए एजुकेशनल क्राइटेरिया, मतलब कि आपका जो है पढ़ाई क्या होनी चाहिए उसके बारे में भी देखिएगा। यहां पर एक बहुत ही अच्छा सा पॉइंट जो है दिया गया है, इसे भी हम देख लेते हैं कि the candidate must have pass matriculation और टेंथ क्लास एग्जामिनेशन। मतलब आपको बच्चों सिर्फ और सिर्फ यदि आपने टेंथ पास कर रखी है तो आप जो है SSC GD का फॉर्म डालने के लिए क्या हो जाते हैं, एप्लीकेबल हो पाते हैं। इसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा क्राइटेरिया यहां पर नहीं मांगा गया है। तो याद रखिएगा टेंथ जो है यहां पर मिनिमम क्राइटेरिया है कि यदि आप टेंथ पास है तो आप एसएससी का फॉर्म आराम से डाल सकते हैं। क्लियर है? यहां पर किसी भी प्रकार का और कोई भी कंफ्यूजन जो है नहीं होने वाला है। तो हम यहां पर एग्जाम पैटर्न के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं कि आपका जो है एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है, कितने जो है अलग-अलग आपके सेक्शन से जो है प्रश्न आने वाले हैं, किस किस सेक्शन पर आपको जो है ज्यादा गौर करना चाहिए। देखिए यहां पर जो है टोटल आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है और इसमें जो है बच्चों टोटल 80 क्वेश्चन आने वाले हैं। कितने क्वेश्चन आने वाले हैं? टोटल जो है सर 80 क्वेश्चन यहां पर आने वाले हैं और हर एक क्वेश्चन जो है आपका दो नंबर का होगा, मतलब टोटल जो है बच्चों 160 नंबर का आपका जो है पेपर होने वाला है। और 160 नंबर में आपके चार अलग-अलग पार्ट जो है बनने वाले हैं। देखिए सबसे पहला पार्ट आपका जो बनने वाला है वो बनने वाला है रीजनिंग का। सबसे पहला पार्ट आपका किसका बनेगा? रीजनिंग का बनेगा। और रीजनिंग में आपको जो है 20 प्रश्न मिलेंगे, 20 प्रश्न के आपके 40 नंबर होने वाले हैं। इसी प्रकार से दूसरा जो सेक्शन है आपका वो जनरल नॉलेज का बनने वाला है, यहां पर भी आपके 20 प्रश्न हैं। इसी प्रकार से अगला देखिएगा मैथमेटिक्स, यानी कि जो मैथ्स दे रखा है उसमें भी आपका 20 है और साथ ही साथ हिंदी इंग्लिश ऑप्शनल में आपको दे रखा है और इसमें भी कितने नंबर आपके बनने वाले हैं, यानी 20 क्वेश्चन जो है यहां पर भी पूछे जाएंगे। तो 20 20 20 20 टोटल 80 प्रश्न का जो है आपका पेपर होने वाला है और एक प्रश्न के लिए आपको दो नंबर मिलने वाला है। साथ ही साथ यहां पर एक बात और ध्यान रखिएगा कि बच्चों आपको 60 मिनट यानी एक घंटे का टोटल जो है आपका पेपर होने वाला है। एक और इंपॉर्टेंट बात यहां पर याद रखिएगा कि आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है, आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो 0.25 जो है यहां पर होने वाली है। तो याद रखिएगा 0.25 की आपकी जो है नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। तो इस प्रकार से आप सभी के लिए जो है हम जानकारी लेकर आए हैं। तो सभी बच्चों को जो है निवेदन है कि जल्द से जल्द जो है आप फॉर्म डालिएगा और जल्द से जल्द अपनी तैयारी में जुड़ जाइए। सभी बच्चों को इसी प्रकार से जो है जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल।